सो है गाइज, क्या आपका भी facebook account lock हो गया है? तो भाई आपके लिए बहुत बड़ी खुशखबरी है। गाइज मैं आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेकर आया हूँ, नया खुशखबरी के साथ। तो गाइज न्यू ईयर आने वाला है और अब जिन लोगों का अकाउंट लॉक हो गया था उन लोगों का अकाउंट, अब सभी लोगों का अकाउंट ओपन होने लगा है। भाई ये दो ट्रिक बताऊंगा, जिस ट्रिक को यदि आप लोग फॉलो करोगे तो आपका अकाउंट हंड्रेड परसेंट श्योर आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, ये मेरी गारंटी है। तो गाइज़ मैं हूं शिवम और आप देख रहे हैं अपने यूट्यूब चैनल Sarv Knowledge में एक नई वीडियो के साथ। तो स्वागत है आपको अपने यूट्यूब चैनल में। तो गाइज़ यदि आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। तो गाइज़ मैं आप लोग के लिए लेकर आया हूं, यदि आपका facebook account lock हो गया है, आज के काफ़ी दिन पहले facebook बहुत सारे अकाउंट को लॉक कर दिया है, बहुत सारे अकाउंट को लॉक कर रहा है, जिसमें आप सभी का अकाउंट लॉक हो गया है और वो ओपन नहीं हो रहा है, दोबारा खुल नहीं रहा है। तो भाई इस वीडियो को आपको देखने के बाद दूसरी वीडियो देखने की ज़रूरत नहीं है, आपका अकाउंट ओपन हो जाएगा, 110% मेरी गारंटी है। तो गाइज मैं दो ट्रिक बताऊंगा। सबसे पहला ट्रिक क्या करना है आपको, चलिए आप अपने facebook को ओपन करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं अब इस तरह का इंटरफेस आने लगे लगा है। तो गाइज गेट स्टार्टेड क्लिक करेंगे, उसके बाद नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। यहाँ कंफर्म, कंफर्म योर आइडेंटिटी मांग रहा है, इस पर हम क्लिक कर देंगे। उसके बाद नेक्स्ट कर देंगे और यहाँ एक ईमेल एड्रेस दे देंगे गाइज। उसके बाद आपको नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। अब यहाँ पर एक आईडी आपको अपलोड कर देनी है। यहाँ स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ आपको देखने को मिलेगा बहुत सारे एक आईडी, जिनमें वोटर आईडी आप डाल सकते हैं, नरेगा एज कार्ड और पैन कार्ड और marriage certificate, national ID card, driving licence, passport, जो भी है आपके पास आप डाल देंगे। तो यहाँ मेरे पास नेशनल एज कार्ड है, मैं इसे नेक्स्ट कर दूंगा। यदि आपके पास कोई आईडी नहीं है तो आपको एक नीचे आपको देखने को मिलेगा एक option I don't have any of these, इस पर आपको क्लिक कर देना है। फिर इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने ओपन हो जाएगा। अब आपको अपने आधार कार्ड के आगे बैक फ्रंट दोनों अपलोड कर देना है। मैं कर दे रहा हूँ। उसके बाद आपको सबमिट कर देना है।
तो गाइज ये थोड़ा गाइज इसको आपको सबमिट करने के बाद आपको कुछ इस तरह का इंटरफेस आप लोगों के सामने आ जाएगा। अब आपको इस एक स्क्रीनशॉट इसका ले लेना है, उसके बाद बैक जाना है। अब मैं आप लोगों को एक लिंक दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहां आप क्लिक करके डायरेक्ट विजिट कर सकते हैं। तो हम अपना क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे और उसके बाद यहाँ न्यू टैब ओपन करेंगे। अब यहाँ पर हम उस लिंक को पेस्ट कर देंगे और थोड़ा वेट करेंगे, नेट वीक चल रहा है। गाइज वो पेज कुछ इस तरह का इंटरफेस लेके खुलेगा। स्क्रॉल करना है आपको, पहले पूरा पढ़ लेना है, उसके बाद आपको सब फिलअप करना है। अब गाइज मैं आपको यहाँ बता दे रहा हूँ कैसे आपको फॉर्म को फटाफट फिल कर लेना है। चलिए मैं बता रहा हूँ, एक फॉर एग्जांपल लेके। उसके बाद सब्जेक्ट में आपको क्या डालना है, माई facebook. गाइज ये रही कुछ जानकारी। इस तरह आपको फॉर्म को फिलअप कर लेना है। यहाँ आपको नेम में राम, जो भी आपका नाम है, नाम लिख देना है। सब्जेक्ट में माई facebook account lock, एक ईमेल दे देना है आपको, और दूसरा अकाउंट ईमेल, जो आपके अकाउंट में ईमेल लगा था वो दे देना है। उसके बाद अकाउंट की आईडी, जिस नाम से आपकी आईडी थी उस नाम को यहाँ पर लिख देना है। और गाइज सबसे इम्पॉर्टेंट, जो स्क्रीनशॉट अभी ने अभी आप लोगों ने लिया है उस स्क्रीनशॉट को यहाँ अपलोड कर देना है। अब सिर्फ 5 बार आपको अपलोड करना है उस स्क्रीनशॉट को। 5 बार आपको अपलोड करने के बाद इसे आपको ऐसे छोड़ देना है। एडिशनल कमेंट में आप चाहें तो लिख सकते हैं my facebook account, my facebook account locked how to unlock. उसके बाद यहाँ आपको यदि आप लोग कोई फेसबुक पेज बनाए हों तो उसका नेम दे देना है, वरना इसे कुछ नहीं करना है और आपको सिंपली सेंड पर क्लिक कर देना है। तो गाइज ये मैं आप लोगों को बता रहा था। तो उसके बाद सेंड करने के बाद गाइज आप लोगों के पास सिर्फ मैं 24 आवर्स के अंदर आप लोगों के पास फेसबुक का रिप्लाई आ जाएगा। उसके बाद आपको एक कोड दिया जाएगा, उस कोड को आप लॉगिन कर लोगे। लॉगिन करने के बाद आप अपना पासवर्ड रीसेट कर देना, फिर नया पासवर्ड जनरेट करके आप अपने अकाउंट को ओपन कर सकते हैं। ये था सिंपल सा ट्रिक। तो गाइज़ कैसी लगी वीडियो? I hope कि आप लोगों को मस्त लगी होगी वीडियो। यदि वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों में शेयर करें। और हाँ गाइज़, चैनल पर आप लोग नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों।